सर दो ipo तो ऑनगोइंग है, आज नाइका का ipo बंद होगा, फिनो का आज दूसरा दिन है, पर जो नए खुल रहे हैं पॉलिसी बाजार या PB fintech IPO, कैसे देखना है सर इसे, क्या सलाह देंगे आप?
PB फिनटेक पॉलिसी बाजार और पैसा बाजार दो आ, ये पोर्टल्स हैं इनके पास में, दोनों ही अपने अपने बिजनेसेस में मार्केट लीडर हैं। पहले बता दूं कि आपको करना क्या है। PB फिनटेक के ipo में जो रिस्क लेने वाले इन्वेस्टर्स हैं वही लॉन्ग टर्म के लिए पैसा लगाएं, ये ध्यान में रखें। तो ipo पर पहली चीज तो ये कि जो जो रिस्क ले सकते हैं, क्यों, पहले अच्छी चीजें बता दूं कंपनी के बारे में। और सबसे बढ़िया बात है कि ऑनलाइन इंश्योरेंस बेचने के मामले में और ऑनलाइन लोन देने के मामले में ये लीडर कंपनी है, इसमें कोई डाउट नहीं है, मार्केट लीडर है। आ, अच्छा, मतलब almost monopoly kind of policy bazaar का और पैसा बाजार का
हम्म, नोन ही है सर, बहुत वेल नोन ब्रांड है इनका तो सबने तो।
वेल नोन ब्रांड है। और सबसे ज्यादा इन्होंने काम ही ब्रांड बनाने पर ही किया है, जितना पैसा खर्च किया है एडवर्टाइजिंग एडवर्टाइजिंग पर वो जबरदस्त है।
करेक्ट जी,
और वही एक बड़ी वजह है कि कंपनी प्रॉफिटेबल नहीं, तो उस लिहाज से मार्केट लीडर है। रेवेन्यू की ग्रोथ अभी तक बहुत बेहतरीन रही है, आगे भी रहेगी। हिंदुस्तान में इंश्योरेंस का पेनेट्रेशन भी बढ़ रहा है और ऑनलाइन इंश्योरेंस लेने का, इंटरनेट का, डिजिटाइजेशन का, ये सारे जो पेनिट्रेशन बढ़ रहा है उसका फायदा मिलेगा। कंपनी के ग्रोथ प्लान्स काफी एग्रेसिव हैं, ऑनलाइन भी और कुछ हद तक ऑफलाइन भी, और इंटरनेशनल मार्केट्स में दुबई वगैरह में भी ये अपने बिजनेस शुरू कर रहे हैं। तो सारे ग्रोथ प्लान्स अच्छे हैं, कुछ एक्विजिशंस करने का भी इरादा रखते हैं, तो ग्रोथ तो कंपनी में रहेगी और मार्केट लीडरशिप भी रहेगी, दोनों ही रहेगी लंबे समय तक।
दोनों ही रहेंगे।
उस हिसाब से <coughs> जिन लोगों को रिस्क लेने की ताकत है वो पैसा लगा सकते हैं। अब रिस्क लेने की ताकत के हिसाब से क्यों, इसमें सबसे बड़ी नेगेटिव एक ही कि कंपनी अभी तक प्रॉफिटेबल है नहीं।
हम्म जी,
और कंपनी के रिस्क फैक्टर्स में आप देखेंगे तो पहला रिस्क फैक्टर यही है कि कब प्रॉफिटेबल होगी हमें पता नहीं, और ना हो तो ना भी हो, <laughs> वैसा है।
अभी नहीं पता, अब तो यही देखा, ऐसे ही देखना पड़ेगा सर इन कंपनीज को।
सो अब आप ये कहेंगे कि भाई अगर कोई कंपनी मुनाफे में नहीं है तो मैं पैसा क्यों लगाऊं, ये बात सही है, अपना अपना रिस्क लेने का तरीका है।
हम्म
बहुत सारी कंपनियां लगा रही हैं, बहुत सारे फंड्स लगा रहे हैं, आप जिस तरह से देखना चाहें वैसे देखें। तो अगर आपको लगता है कि मुझे लॉस मेकिंग बिजनेस में पार्टनर नहीं बनना है तो फिर आप छोड़ दें। लेकिन आज का जमाना ऐसा है कि नए जमाने के बिजनेस ये कब प्रॉफिटेबल बाद में होते हैं, आपको पता है कि रेवेन्यू के बेसिस पे मल्टीपल मिल जाते हैं, मार्केट शेयर के बेसिस पे मिल जाते हैं, उसका फायदा PB फिनटेक को भी मिलेगा। दूसरा ये कि इससे बड़ी जो चीज रिस्क मुझे दिखते है, प्रॉफिटेबल कब होगी नहीं होगी तो सेकेंडरी है, आ, लेकिन सबसे उससे बड़ी रिस्क ये है कि ऑनलाइन बिजनेस है इनका, इंश्योरेंस वगैरह का, कब कौन से रेगुलेशंस बदल जाएं पता नहीं चलता। तो दीप, मुझे ना ई कॉमर्स कंपनियों में जो आई आरसीटीसी का हमने हाल देखा है, ठीक है ना, कब किस चीज पर गवर्नमेंट रेगुलेशन बदल दे, नो डाउट ये डायरेक्टली सरकारी कंपनी नहीं है, लेकिन कभी कोई ऑनलाइन बिजनेस को लेकर कुछ ऐसा रूल आ गया जो कंपनी के पूरे डायनामिक्स ही चेंज कर दे, कोई ऐसा नया प्लेयर आके डिसरप्शन कर दे।
एग्जैक्टली करेक्ट, हम्म
किसी ने सोचा था कि इतनी बड़ी बड़ी ब्रांड है स्टॉक ब्रोकिंग में, जहां पर कोई नए प्लेयर आकर आपको बिल्कुल ही साफ कर देंगे और पूरा मार्केट शेयर ले जाएंगे। ऑनलाइन में भी आईसीआईसीआई डायरेक्ट हुआ करते थे, ऑफलाइन में तो इतने बड़े बड़े ब्रांड है, उसमें आकर कोई एक नया प्लेयर आकर आपका पूरा डिस्ट्रप्शन कर देता, तो वो डिस्ट्रप्शन कहीं भी हो सकता है, इसमें भी हो सकता है।
बिल्कुल ये हो सकता
तो मुझे लगता है कि ये एक चीज है जिस पर थोड़ा सा रिस्क ज्यादा है बजाय वैल्यूएशन से भी। प्रॉफिटेबल और वैल्यूएशन तो अपनी जगह है, लेकिन ये रिस्क थोड़ी सी मुझे ज्यादा दिखती है। उस लिहाज से अगर आपकी रिस्क लेने के प्लस तीसरा मार्केट की भी रिस्क है, वो पहले जैसा हाल नहीं था कि मार्केट में कि हाँ दो हफ्ते पहले ये सब कुछ अच्छा है, लाओ लाओ लाओ, अब थोड़ा मार्केट में भी लोग कोशिश हो रहे हैं। तो अगर आपकी रिस्क लेने की ताकत है, लगाएं लॉन्ग टर्म के लिए पैसा, और इस बीच में अगर लिस्टिंग पर पैसा बन जाए शॉर्ट टर्म में तो खुश हो जाइए, नहीं तो कोई बात नहीं।
बट वैसे लॉन्ग टर्म के लिए
लॉन्ग टर्म के लिए नए जमाने का बिजनेस है, रिस्क समझकर पैसा लगाएं।
क्लियर है सर। तो ये तो रही PB फिनटेक की बात।